अभी Bihar चुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन डबल इंजन की सरकार पूरी तरह से एक्शन में आ चुकी है। Bihar के लिए ताबड़तोड़ विकास परियोजनाओं का ऐलान किया जा रहा है। इन घोषणाओं और विकास परियोजनाओं का जनता पर कितना असर होता है, ये तो चुनाव के बाद ही पता चलेगा, लेकिन फिलहाल जो घोषणाएं हो रही हैं वो जनता के बीच चर्चा का केंद्र बनी हुई हैं। नमस्कार, मैं वर्षा और आप देख रहे हैं The Chaupal. केंद्र सरकार ने Bihar के लिए विकास परियोजनाओं का पिटारा खोल दिया है। इसी सिलसिले में आज पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से चौदह हजार करोड़ रुपए की नौ राजमार्ग परियोजनाओं का शिलान्यास किया। साथ ही सूबे के पैंतालीस हजार नौ सौ पैंतालीस गांवों को ऑप्टिकल फाइबर इंटरनेट सेवा से जोड़ने के लिए घर तक फाइबर कार्यक्रम की भी शुरुआत की। इससे पहले पीएम मोदी कोसी नदी पर रेल महासेतु का उद्घाटन कर मिथिलांचल के लोगों का चौरासी साल पुराना सपना सच कर चुके हैं। पीएम मोदी ने आज नौ राजमार्ग परियोजनाओं का शिलान्यास किया। उन पर चौदह हजार दो सौ साठ करोड़ रुपए का खर्च आएगा। इन राजमार्ग परियोजनाओं की कुल लंबाई लगभग तीन सौ पचास किलोमीटर है। इन परियोजनाओं में सबसे प्रमुख है गंगा नदी पर विक्रमशिला सेतु के समानांतर एक फोर लेन की पुल का निर्माण। करीब पाँच किलोमीटर लंबी इस पुल के निर्माण में एक हज़ार एक सौ दस करोड़ रुपए की लागत आएगी। इसके अलावा आज पीएम मोदी ने राजधानी पटना में गंगा नदी पर महात्मा गांधी सेतु के समानांतर भी एक फोर लेन पुल के निर्माण का भी शिलान्यास किया। करीब चौदह किलोमीटर लंबी इस परियोजना का बजट दो हज़ार नौ सौ सत्ताईस करोड़ रुपए है। इस पुल के निर्माण के बाद महात्मा गांधी सेतु पर दबाव कम होगा और उत्तर Bihar के लोगों की मुश्किलें आसान हो जाएंगी। नेशनल हाईवे एक सौ छह पर सोन नदी के ऊपर एक नए फोर लेन पुल का निर्माण होना है। करीब उनतीस किलोमीटर लंबी इस परियोजना पर एक हज़ार अठहत्तर करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। इसके अलावा दो हज़ार दो सौ अट्ठासी करोड़ की लागत से नरेनपुर से पूर्णिया तक फोर लेन सड़क का निर्माण होना है। इस परियोजना की लंबाई उनचास किलोमीटर है। आठ सौ छियासी करोड़ की लागत से आरा परारिया और आठ सौ छप्पन करोड़ की लागत से परारिया से मोहनिया तक फोर लेन सड़क का निर्माण होना है। सड़क परियोजनाओं के अलावा पीएम मोदी ने राज्य के पैंतालीस हज़ार नौ सौ पैंतालीस गांवों को फाइबर केबल द्वारा इंटरनेट से जोड़ने के लिए घर तक फाइबर कार्यक्रम की भी शुरुआत की। इस परियोजना के तहत प्राथमिक विद्यालयों और आंगनबाड़ी केंद्रों जैसे सरकारी संस्थानों में एक वाईफाई और पांच मुफ्त कनेक्शन की सुविधा प्रदान की। इस परियोजना से लोगों को डिजिटल सेवाओं का लाभ मिल सकेगा।
इस अवसर पर पीएम मोदी ने कहा, आज Bihar की विकास यात्रा का एक और अहम दिन है। युवा भारत के लिए बड़ा दिन है। आज भारत अपने गांव को आत्मनिर्भर बनाने के लिए बड़ा कदम उठा रहा है। इसकी शुरुआत Bihar से ही हो रही है। उन्होंने कहा, कनेक्टिविटी एक ऐसा विषय है जिसे टुकड़ों में सोचने के बजाय एक साथ सोचना होगा। टुकड़ों में सोचने की प्रवृत्ति से देश का बड़ा नुकसान होगा। पीएम मोदी ने कहा कि बीते छह साल में देश भर में तीन लाख से अधिक कॉमन सर्विस सेंटर भी ऑनलाइन जोड़े गए हैं। अब यही कनेक्टिविटी देश के हर गांव तक पहुंचाने के लक्ष्य के साथ देश आगे बढ़ रहा है। टेलीमेडिसिन के माध्यम से अब दूर सुदूर के गांव में भी सस्ता और प्रभावी इलाज गरीब को घर बैठे ही दिलाना संभव हो पाएगा। हमारे किसानों को तो इससे बहुत अधिक लाभ होगा। अच्छी फसल, मौसम का हाल जैसी कई जानकारियां उन्हें आसानी से मिलेंगी। आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट में बताना ना भूलें और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।